और वही दिल्ली के Jahangirpuri इलाके में जो अंसार नाम का या और भी जो पकड़े गए, उनके आम आदमी पार्टी से कनेक्शन है।
भारतीय जनता पार्टी गुंडों की पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी दंगे कराती है, भारतीय जनता पार्टी हिंसा कराती है। वरना ऐसा कैसे हो गया कि आम आदमी पार्टी शोभा यात्रा कराती है तो वहां पे कोई दंगा नहीं होता।
दिल्ली के जहांगीरपुरी में हुई हिंसा अब सियासी रंग लेती नजर आ रही है। इसी के साथ अब दावे किए जा रहे हैं और आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो चुका है। जहां एक ओर बीजेपी का दावा है कि हिंसा का मुख्य आरोपी आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता है, तो वहीं अब आम आदमी पार्टी ने भी कुछ तस्वीरें जारी की है जिसमें हिंसा का वही आरोपी अंसार बीजेपी नेताओं के साथ नजर आ रहा है। इसी के साथ आम आदमी पार्टी की विधायक आतिशी ने बड़ा दावा कर डाला है। दावा यही कि Jahangirpuri दंगे का मुख्य आरोपी अंसार बीजेपी का नेता है। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
भाजपा ने अपने देश भर के कार्यकर्ताओं को एक संकेत दे दिया कि गुंडागर्दी अच्छी चीज है, तुम हिंसा करो, तुम जितनी ज्यादा गुंडागर्दी करोगे, तुम जितनी ज्यादा लफंगाई करोगे, हम तुम्हें उतना ज्यादा सम्मान देंगे, तुम्हें इतना ज्यादा आगे बढ़ाएंगे। तो ये बिल्कुल स्पष्ट हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी गुंडों की पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी दंगे कराती है, भारतीय जनता पार्टी हिंसा कराती है। वरना ऐसा कैसे हो गया कि आम आदमी पार्टी शोभा यात्रा कराती है तो वहां पे कोई दंगा नहीं होता, लेकिन जहां पे भाजपा खुद किसी कार्यक्रम का आयोजन कराती है वहां पे गुंडागर्दी भी हो जाती है, वहां पे हिंसा भी हो जाती है, वहां पे दंगे भी हो जाते हैं। तो साफ नजर आता है कि भारतीय जनता पार्टी खुद दंगे करवाती है, खुद हिंसा कराती है और इस गुंडागर्दी को बढ़ावा देती है।
तो वहीं दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने पहले ही दंगे के मास्टरमाइंड अंसार को आम आदमी पार्टी का नेता बता दिया था और दंगे का पूरा श्रेय केजरीवाल की पार्टी के मत्थे मढ़ दिया था।
आज जब हम लोग पुलिस कमिश्नर से मिलने गए और हमने दिल्ली के पुलिस कमिश्नर साहब से मांग की कि आपने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन दो एंगल से जरूर आप जांच करिए। और वो दो एंगल में एक एंगल दिल्ली के अंदर Jahangirpuri इलाके में जो दंगे हुए उसमें आम आदमी पार्टी का क्या कनेक्शन है, क्योंकि दिल्ली में नॉर्थ ईस्ट में जो दंगे हुए थे उसमें भी आम आदमी पार्टी के लोग, नेता, पार्षद और विधायक उसमें सूत्रधार थे, उसके मास्टरमाइंड थे। और वही दिल्ली के Jahangirpuri इलाके में जो अंसार नाम का या और भी जो पकड़े गए, उनके आम आदमी पार्टी से कनेक्शन है।
उसकी ग्राउंड रिपोर्ट की जानकारी हमने उनको दी है। बहुत सी ऐसी जानकारियाँ भी दी हैं जो शायद मीडिया के सामने मैं उनको नहीं बता पाऊँगा क्योंकि वो जाँच की हिस्सा है। तो वो जानकारी एक बहुत गंभीर मसला है कि आखिर दिल्ली में जब दंगे होते हैं, जब मर्डर होते हैं, तो उनके पीछे आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता और नेता शामिल होते हैं और उनको आम आदमी पार्टी के बड़े नेताओं का संरक्षण प्राप्त होता है। उस एंगल से भी जाँच होनी चाहिए।
इस मामले में एक बड़ी खबर यह भी है कि गृह मंत्रालय ने पाँच आरोपियों पर एनएसए के तहत कार्रवाई की बात कही है। बता दें कि Jahangirpuri हिंसा मामले पर दिल्ली पुलिस ने शुरुआती रिपोर्ट गृह मंत्रालय को भेज दी थी, जिसके बाद गृह मंत्रालय एक्शन में आ गया। इस हिंसा के मामले में शामिल पाँच आरोपियों पर एनएसए यानी नेशनल सिक्योरिटी एक्ट लगाया गया है। इन आरोपियों में मुख्य आरोपी अंसार, सलीम, सोनू शेख, दिलशादी और अहीद के खिलाफ एनएसए के तहत कार्रवाई की जाएगी। Jahangirpuri में हिंसा प्रभावित इलाकों में फिलहाल पुलिस ने कड़ी सुरक्षा की तैयारी की हुई है और 150 से 200 सीसीटीवी फुटेज खंगाले जा रहे हैं और इनकी जाँच की जा रही है। इलाके में बैरिकेडिंग और फोर्सेस के साथ पुलिस ऑफिसर्स की तैनाती भी बड़ी संख्या में की गई है। तो वहीं जाँच के लिए दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने स्पेशल तकनीक तैयार की है। डीसीपी रोहित मीणा के सुपरविजन में यह तफ्तीश होगी, जिसकी मॉनिटरिंग एसीपी अभिनेन्द्र जैन करेंगे। Technical, scientific, cyber, video analysis, दूसरे डिपार्टमेंट से भी कोऑर्डिनेशन और छापेमारी करने समेत अलग-अलग कामों के लिए कुल 14 टीमें बनाई गई हैं, जिससे Jahangirpuri दंगे का सच सामने आ सके। लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि ये इन दंगों का सच कब तक सामने आ पाता है, कौन सी पार्टी इसके लिए जिम्मेदार है। और बाकी कई इस तरीके के आरोप प्रत्यारोप के दौर चल रहे हैं, जहां कहा जा रहा है कि बीजेपी और आम आदमी पार्टी यानी कि आपस में ही ये दोनों पार्टियाँ एक दूसरे पर आरोप लगा रही हैं और कह रही हैं कि दंगे के जो भी मास्टरमाइंड है वो उनकी पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। खैर, सच जो भी है ये तो तफ्तीश के बाद ही पता चल पाएगा। लेकिन आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताएँ और हमारे वीडियोस को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।